हेलो गाईज, आज हम अन्बॉक्सिंग करने बाले हैं, स्टार एड डेजी स्ट्रोलर आज हमस्का असेंजली जीट देखेंगे और ये स्ट्रोलर वो कम रेट में हमको एड़ेजॉन पे अड़ेज़ देखेंगे इसके साथ सब्सक्राइब भी जाते हैं, और इसका चुब मेटल है, त्रेंब है, वो अलोई के साथ आलाव को है तो इस एजी और कैडिग, और आगर कैडिग करना चाते हैं और शाता की लिए, प्रैविं के लिए तो भी एजी है आप, यह कुछ इस तरीके से यह स्टोलर है, यह बटन प्लिक तरने के बाद, हम इसे ओपन करेंगे यह फ्रांट फील है, फ्रांट फील हम जब इंस्तॉल करते हैं आप आपको यहाप एक बटन है जब यह रिमूव करना होगा तो आप यह बटन प्रेस करके इसे रिमूव कर सकते हैं और इसे फिट भी कर सकते हैं इस प्रॉलर को यह बहुत ही सिंपल है यहाँ पर एक बटन दिया है और इसे प्रेस करना है और यह लग जाएगा तभी बार ऐसे होता है कि हम कंफ्यूज हो जाते हैं यह एक होल्डर को लग कर आता है हम इसे इस तरीके से रिमूव भी कर सकते हैं यह रिमूव करने के बाद हम इसे फूड ट्रे भी होल्ड कर सकते हैं यह कुछ इस तरीके का दिखाई बढ़ता है अगर किसी एक ट्रे को यह फोल्डर को हम लगा कर दिया तो हम कंफ्यूज हो जाएंगे कि कैसे इसका इसका इंफॉर्मिशन पही को भी नहीं दिया है इसलिए आप केर फूल्डर यह बढ़ चेक कर लेना कि यह फोल्डर या फूट्रे को लगा होगा और इसे लगाने के बाद हम कुछ इस तरीके से फूट्रे इसे फिक्स कर सकते हैं अगर आपका बेबी बैटने लायक है इसे एट मंत का है और इसे प्रेस करना है तो आप उसे बिठा कर यहां पे खिला पि इसे करना है इस यहां पर बैल्ट दिये हैं और यह सेटिंग दी है और उपर पोर्षान को हम अगर लिफट करेंगे और इस बटन को ऊपर की और खीजियेंगे तो यह डिक्लाइन हो जाएगा अगर इंक्लाइन करना है तो इस बटन को ऐसे बेट्स को पगड़ कर नीचे की और खीछना है और वो इंक्लाइन हो जाएगा कुछ इस तरीके से यहां पर एक छोटी सी पॉकेट्स भी दी है और नेट भी है यहां पर उजाला आने के लिए और वेंटिलेशन के लिए और रोज गोल्ड कलर का इसका एक कॉंबिनेशन है इसका और और व्यू देखेंगे त उस्त्रुक्षर इन्होंने डिसाइन किया है और यहां पर भी आपको एक वेंटिलेशन के लिए नेट गिया है कई बार बेबी दब्ला जाते हैं जादा अंधेरा हो जाता है तो अगर आप तो उस वक्त आप यहां पर भी ओपन कर सकते हैं जिसे की बेबी को वेंटिलेशन एंड थोड़ा सा उचाला दीखेगा इसमें और कलर्स भी आवेलेबल है तो कुछ यह इस तरीके से टोलर है यह हैंडल है फ्रेंड्स इसे हम बैकवर्ड एंड फॉर्वर्ड भी कर सकते हैं यहां पर कुछ यह इस तरीके का इस इस तर तरह यहां पर प्रेस कर सकते करके जब आप कोलडर या फॕ्ट रचिक्स करोगे तब यहां पर कुछ इस तरीके से यह लोक हो जाएगा और आप इस प्रोलर का जो हैंडल है वह वह और भी कर सकते गांद बेबी को आपका फेस दिखेगा और वहस माहीं नहीं गबरा जाता है स्ट्रोलर में तो इसलिए पेरेंट्स को ये फॉर्वर्ड साइड में हैंडल लेके इसे क्यारी करना चाहिए अभी कुछ इस तरीके से डेजी को हम रख रहा है कि ये डेजी अभी 4 मैंथ ओल्ड है इसे बहुत मता आ रहा है स्ट्रोलर में तल्फ्यूज भी है कि ये क्या चल रहा है आप इस बेल्ड को एड़्जस कर सकते हो इस पर रिवर रिक्वार्मेंट ये कुछ ऐसे इस तरीके से दिख रहा है और काफी कॉंफरेबल है बेबी के लिए और बेबी भी काफे इंजॉय करना है लाइट वेट का स्ट्रोलर है और इसका मेटल भी कुछ बहुत अच्छा काफी रिक्रेशन का है और डिजाइन भी बहुत प्यारा किया है इस कंपनी में स्टार एंड डेजी और जो गोल्डन रिप्स है इससे ये बहुत अच्छा मुझे परस्नली स्ट्रोलर अच्छा लगा शॉक अपस भी है इसके अंदर और बहुत सारे इमोने वराइटीज भी दिया है और एक्षीज हैंडल एजस्मेंट, होंक ट्रे और फाइपोंट प्रोडेक्शन भी दिया है इसका बास्केट भी बढ़ा है परस्नली मुझे ये पोकेट फ्रेंडली लगा है और लुक भी अच्छा कर रहा है कहीं आप जा रहे हो ट्रावलिंग कर रहे हो तो ये इजी है क्यारी करने की लिए इवन आप प्लेन से भी कही जा रहे हो तो वेट लिमिट होता है तो ये लाइट वेट में आता है अगर आप सिंपल बोल्डर लगाते हैं तो आपको इसका जरुरत पड़ेगा अगर आप फुट्रे यहां पर प्लेस करते हैं तो आपको बॉटल गोल्डर की जरुरत नहीं है फिर भी आप खुद का बॉटल यहां पर रखना चाहते हैं तो यह यहीजी है लगाने के लिए और रिमूब करने के लिए भी और फ्रंट साइड में यह ब्रेक्स दिये कुछ इस तरीके से अगर आप हैंडल को फ्रंट लेकर ओपरेट कर रहे हो तो आप अपने फुट्स यह ब्रेक कर सकते हो स्ट्रोलर रुप जाएगा अगर आप इसे इस है इस तरीके से आपको अपरेट करना है यहां पर एक छोटा सा रॉड है अगर आप ब्रेक्स लगाते हो इस तरीके से तो आपका स्ट्रोलर स्टॉप हो जाएगा और आप इसे निकाल दिए और फिर से फ्री हो जाएगा हुआ झाल